नमस्कार दोस्तों, Stock Market Studies में फिर से एक बर आपको बहुत बहुत सागत है, तो आज मैं फिर से आपके सामने कुछ इन्पोर्टन्स कंपानी का अपडेट सेयर कने वाला हूँ, तो वीडियो को पूरा लास तक देखिएगा और अभी तक अपने चनल को सब्सक्रेब नहीं किया तो जुरू कर लीजेगा, तो चलो अभी देख लेते कौन सा कौन सा कंपानी है इस वीडियो के अंदर, फर्स्ट जो कंपानी है जिसके बारे में चर्चा करूँ, उसका नाम आप देखेंगे, उसका नाम है पराग मिल फूट लिमिटेड, तो पराग मिल फूट क्यों अचीव नी हुआ, उसके बारे में भी जान करें दूँगा, तो कहाँ पर मेरा टेड एक्टिव होगा, और किस तरीकिसे में इस टेड को प्लान किया हो, सब कुछ इस वीडियो के अंदर रिसकसन करूँगा, सबसे पहले बता दू, कंपानी के वैलुईशन, मुझे स दस्ते में ही देखने को मिला है, हाँ, रिक्सी कंपानी है, 2000 करो के आसपास मार्केट कैव है, एक रिक्सी कंपानी तो जोरूर है, फिर भी रिक्सी कंपानी के विपर एक पॉइंट सामेशा में आपको बोलत रहता हो, अगर आपनी सई तरीका ढून, सई कंपानी को ढून जहाँ पे रिक्स तो है, साथी साथ कंपानी का फीचर का ग्रोध अच्छा है, कंपानी का बिजनेस अच्छा है, तो सोचेगा उस कंपानी आपको अच्छा का सा ग्रोध दे सकते है, हाँ, कंपानी के थुला सा डेप ज्यादा है, कंपानी डेप को मेंटनेंस करने के बाद अभी इनकाम भी कर रहा है और कमपानी के आरो सी आरहीं दोनों ही एवरेज लेबल का आसपास है अभी मज़ेदर बाद आपको बता दू कमपानी के जो क्वार्टल रिजल्ट है जो इस बार सेयर में गिरावट का में अभी करेंट देखा है तो सेयर में एक वीक फॉल देखन आप कहेंगे सर 10 क्रोड का ही तो सेयल्स कम हुआ तो इसमें क्या खास बात है एक स्मॉल केप टाइप कमपानी के उपर 10 क्रोड का सेयल्स भी बहुत महेंगा पड़ जाते हैं हां अगर एक कोई ब्लूचिप टाइप कमपनी होता जहां पर 10 क्रोड का टोटल सेयल्स कम होता सब्सक्राइब कि प्र ऑच्पवच्पारते गडागी के तो थे थे चलते हैं कि community के तुड़ाते अब हो चुक्ड़ा का dyos 50% का company company का profit काम हो चुले है तो obviously इस तरीके से situation में share में तो एक big fall देखने को मिलेगा ही और result आने से पहले ही company को बज़ इस तरीके से falling situation देखने को मिला था उसका अंदाजा लग गया था कि company के result खराब आने वाले हैं तो अब ही question है कि company के result खराब आया चलो कोई बात नहीं company के share में भी graveyard हो रहा है तो अगर graveyard हुआ तो कहा तक हो सकते है तो एक big question mark है वो में आपको technically chart pattern में समझाऊंगा मेरे क्या view है वो में आपको share करूंगा देखिए मेरे view है इसका मतलब है नहीं कि वो ही तक जाएगा उससे नीचे नहीं जाएगा उसके उपर नहीं जाएगा इसे होगा नहीं मेरा जो points है support resistance के basis में है मतलब कहाँ पर support है उस label तक में आपको marking करके दे सकता हूँ आप यह आपर देख सकते है कि company के sales से में जो profitability है वो कई हद तक काम हो चुके है मतलब यह रोपियर बेसिस में देखे तो company का profit ज्यादा है अगर पिछले सालों के तुन्हें से company के compare कर दो तो company का profit काम हुआ अभी एक चीज़ों को notice करना कि company के उपर जो balance सीड है वह पर देखिए company के reserve बहुत संदर ग्रोथ हुआ company इस बार करज़े को बढ़ा दिया पिछले बार जो करज़ा था इससे भी ज्यादा इस बार करज़ा लिया गया और question यह आ रहा है कि company जो करज़ा लिया खिक्स 45 करड़ के आसपस बहुत है क्या wr बहुत करज़े को मिटा सकते हैं देखिए इस बार बिचले तो तीन सालों से जादा यह तेडर करेवण Scorpon की अवर अर्वरल company के नहीं हुआ इतना भी खराब आज Kirsty रहा है किकस सिरक कंपानी के रेजाल ही खराब है बागी सब कुछ तो ठीक ठाकी चला है और इंस्टुटुशन क्या कर रहा है वो देखना बहुत इंपॉर्टन्स है अगर इंस्टुटुशन के बारे बात करो अब धूरी देख सकते हैं मीचल फंट ने पूरा के पूरा माल बेश दिया मतलब पूरा के पूरा मात मतलब 0.56% होलडिंग था अभी 0.07% का आसपस होलडिंग हो चुके है अभी FS के पास holding पहले जितना था बारा परसन तेरा परसन आज वो घटके 9 परसन के आश्चिक आ चुगा है मतलब कुछ quantity आप बेचा गया तो इसका मतलब यह नहीं कि कमपणी खराब हो गया कि कमपणी रिक्सी कमपणी है तीसली इंस्टिटूशन तो माल भेचेंगे ही अभी किस तरगी से माल भेचा गया वो मैं आपके साथ स्यार करना है सबसे पहले में टेक्निकली चाट्पर्ण के बारे में बात करो देखें एक लंबा सा धमा का जार्णी आपको यहां पर देखने को मिला था 2022 के बाद और देखें जब इस रेंज को ब्रेक आउट रहा था तब इस रेंज को ब्रेक आउट करने के बाद एक बिग जर्णी आ तो मुझे लगते हैं यह जो रेंज बना था यहां पर जो स्टॉंग ली एक मतलर रेजिस्टंस बना था उस रेजिस्टंस को ब्रेक किया रेटेस्ट किया उसके बाद देखे बिग जम हुआ अभी देखे वो ही रेजिस्टेन्स का सपोर्ट की हिसाब से टच करने के लिए आ रहा है तो वो लेवल जो बनके आ रहा है करीबन 160 रुपिस के आसपास अभी चलो और भी डिटेल्स में आपको समझा देता हूँ देखे म कोई breakout होगा तो breakout किस तरीके से हो रहा है देखिए finally जब breakout होई तब एक grain candle दिखा मगर मुझे breakout confirmation नहीं मिला इसका मतलब क्या है कि देखिए जो रेंज इसका बना है काप वी धाने पैटन का और उस पैटन को जब भी breakout करता है तो मुझे कोई grain candle चाहिए और उसके ऊपर उसके तो strongly जो इसका support level आ रहा है एक सो साट रूपीज से लेकर एक सो पच्पन रूपीज तब इस लेबल बहुत strongly एक support है इस support को देखिए यहाँ से कमपाणी पहले सी बहुत भाग चुके थे इसलिए profit booking हुआ है और दूसरी बात company का खुद के जो profit ratio बहुत कम हुआ है तो उसके चलते थोड़ा सा pressurize बनता हुआ देखने को मिलेगा अब इदिके मुझे दू तरीके से 20% के आसपास तो big fall हो चुके है तो मुझे लगते इस situation में आने के बाद में कुछ quantity adding करूँगा तो add अगर में lower side से करूँ इस level से करूँ और यहां से अगर top level तक target बने तो almost 84% के आसपास target बन सकता है तो मैं इस company के पर obviously bullish रहूँगा जब इस situation को compete करेंगे तो बाकिया आपके क्या रहा है जो मुझे comments करके बता सकते हैं तो next जो company है उसका नामे ASRF limited तो basically ASRF के उपर एक good update है जो मैं आपके साथ share करूँगा आप देख सकते है मीरा industries bags 74.7 million order तो obviously जो ring twisting है तो उसके उपर twisting message जो है उसके उपर जो 1974.7 million तो एक अच्छा गास orders company को मिला तो basically 7.47 million मतलब 7,47,47 वर्टिस सारी 7 करोड 47,007,00,429MM के आसपास तो overall अच्छा का से कंपानी को project मिला और इस project के चलते company को थोड़ा सा positivity तो आया था मगर company में कुछ news के करण कुछ basis के करण company में big wall देखने को मिला जैसे कंपणी का क्वाटर लेजल देखिंगे वह वwegen का चांप करोडर में कि यारु एक उसका का पृपनी का अगमार देखंगाी तो result आने के बाद हमेसा CRM correction होता है तो देखे company के उपर जब जीस तरी के से मुझे patterns मिला था एक कफ भी धाने पटने से बना और उसके बाद finally break out हुआ break out confirmation भी हुआ जब retest किया इस जगा पर मैंने क्या क्या antilia और antilia ने एक बाद देखे company के उपर एक big fall हो चुक है अभी fall जो हुआ तो वो एक strongly support level में आकर रुख चुक है वो strongly support level क्या है यह जो line जा रहा है इसको strongly support level कहोंगा क्यों क्यों कि दिखिए बार बार यहाप एक बार touch किया यहाप एक बार touch किया उसके बाद इसको breakout करने के बारी test किया उसके बार देखिये bounce back किया था उतनल एही level को वो touch करके यहां से bounce back कर सकते हैं दो तरहिका से scenario बन सकते हैं यह से उपर भी जा सकते है यहां से नीचे भी आ सकते हैं अगर नीचे आये तो कहा तरह आने का चांस है करीबन करीबन देखा जाए तो 2000 रुपीज के आसपास आने का चांस है बागी आपके किराहिए इस कंपनी के वह जोरू कामेंट्स करके बताना नेक्स चांपनी उसका नामें Fine Organics Limited तो Fine Organic Industries Limited एक चोटा सक एक केमिकल सेक्टर से बिलोंग करने वाला कंपनी है तो इस कंपनी के उपर सबसे पहले जो इन्पोर्टन्स आपडेट है जो मैं आपके साथ यायर करूंगा अभी भी इस कंपनी का हालत खराब है इस सरब जैसे क्योंकि सेल्स के आकड़ा देखेंगे और उसके बाद कंपनी के नेट पॉफिट इस सालों में कंपनी के यर अप यर बेसिस में कंपनी के नेट पॉफिट फोड़ा सा कम है मगर क्वाटर बेसिस में कंपनी का पर सांधा तरीके से नेट पॉफिट दिखा तो जो लोग अंदाजा लगा रहे थे कि केमिकल सेक्ट पने दिखाback आप देख सकते हैं किस तऱी के से सिक्षिंखन बना पहले दिखिएंब कमपअई को बहुत तरे का जा रहा है तो नहीं को समझिए company बार बार क्या कर रहा है इसी level को retest करने के लिए लेवल कमपनी के strongly level है जब भी इस लेवल के आसपास आ रहे है वहाँसे bounce वे कर रहे है वही level को touch कि है मतले यहाँसे भी bounce back करने का chances है अगर उपर गहे तो कहा तक जाने का chances है 5056 के आसपास तो मैंने कोई टेड नहीं लिया मैं सिर्फ इसको स्टाड़ी कर रहा हूँ कि इस कंपनी को पर अभी फ्रेसेंटू तब लोंगा जब मुझे क्लियर कट एक स्टाड़ीज मिलेगा तो उसके लिए मैं इंतेजर करूंगा और आपके किराह हैं जो दो मुझे कमेंट्स करके बत अपड़ेड है तो कंपनी वान इस टू रिश्यो के आप फिर से एक बार बोनस देने जा रहा है और इसका डेट भी अनुस्मेंट हो चुके है 24 जून तो 24 जून कंपनी आपको बोनस देने जा रहा है इस डेट को याद रखना और जो लोग बोनस पाना चाहता है एक बार और रिशाच करना उसके बाद काम करना वीडियो में सारे जानकरी अज़ एड्यूकेशन परपस में दिया गया है किसी भी कंपनी इसको को और मेरे तरफ से बायन सेल कर एक कमेंड़ से नहीं है मेरे बात को सुनकर आप काम कर रहे तो आप बूरी तरीके से लॉसे भी आपक के साथ बातचीव करके काम करिए आपके रिक्स को मैनेज करके काम करिए तब तक के लिए धन्यवाद